नमस्कार, स्वागत है आपका VK news में। पुलिस का काम होता है लोगों की हिफाजत करना, पुलिस का काम होता है अपराधी को पकड़ना, पुलिस का ही काम होता है चोरी की घटना को रोकने के साथ साथ चोरों को पकड़ना। लेकिन अगर इन घटनाओं और वारदातों को रोकने वाले पुलिस ही ऐसा काम करने लगे तो अच्छा तो बिल्कुल नहीं लगेगा, क्योंकि अगर खाकी वाले ही चोरी करने लगेंगे तो जनता की हिफाजत कौन करेगा। लेकिन क्या करे, अब जिस यूपी पुलिस से अपराधी डरा करते थे उसी यूपी पुलिस के एक सिपाही ने ऐसी करतूत कर डाली जिसकी वजह से यूपी पुलिस का सर शर्म से झुक गया है। चलिए पहले ये वीडियो देखिए, फिर आपको बताते हैं पूरा माजरा क्या है। ध्यान से देखा ना वीडियो में खाकी वाले की काली करतूत को। अब बताते हैं कि ये जनाब है कौन और मामला कहाँ का है। ये पूरी घटना bijnor के नहटौर सब्जी मंडी की है, जहां पर सिपाही दिनेश कुमार की ड्यूटी लगाई गई थी ताकि सब्जी मंडी में चोरी ना हो। लेकिन जिन जनाब पर चोरी की वारदात को रोकने का काम सौंपा गया था, उन्हीं साहब ने चोरी की घटना को अंजाम दे डाला, वो भी एक सेब की पेटी के लिए। दरअसल दिनेश ने पहले तो फल की दुकान पर लगे तिरपाल को काटा और फिर दुकान के अंदर दाखिल हो गया। इसके बाद सेब की एक पेटी पर हाथ साफ कर डाला। वहीं जब फल विक्रेता यूसुफ अपनी दुकान पर आया तो तिरपाल कटा देख उसके होश उड़ गए। उसकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि जब रात में सिपाही तैनात था तो ये तिरपाल किसने काटा। इसकी जांच के लिए यूसुफ ने cctv देखा तो उसमें सिपाही की करतूत देख उसके होश उड़ गए। उसे यकीन ही नहीं हुआ कि जिस पर सुरक्षा का जिम्मा था वही सेब की पेटी को गायब कर डालेगा। मामले का खुलासा होने पर पुलिस अधीक्षक को cctv footage भेजी गई, जिसके बाद तुरंत कार्रवाई की गई और आरक्षी को सस्पेंड भी कर दिया गया।
का दिनेश कुमार चहल नाम के एक आरक्षी जो रात्रि में लगभग तीन साढ़े तीन बजे जिसकी ड्यूटी थी, सब्जी मंडी जो कस्बे में ही है, एक पेटी सेव उठाते हुए cctv footage में देखा गया है। जांच पड़ताल किया गया, घटना सही पाई गई, उसको तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। क्षेत्राधिकारी को जांच सौंपी गई।
सेब की एक पेटी के लिए खाकी वाले ने ऐसा काम कर डाला जिसे सुनकर और देखकर यूपी पुलिस से ही भरोसा उठ गया। हालांकि पुलिस वाले के इस करतूत पर उसे ऐसी सजा दी गई है कि आगे कोई पुलिसकर्मी ऐसी नीच हरकत ना करे और यूपी पुलिस को शर्मिंदा ना होना पड़े। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए VK news के साथ। नमस्कार।